जेहिं, दोस्तों मैं दीपक आप सभी क다 स्वागत करता हूँ एक बर फिर एक नय वीडियो में तो दोस्तों जैसे कि आप सब को पता है कि अभी हमारी भारती रेलबी वंदे साधारन ट्रेनों को उपर काफी गंभीरता से काम कर रही है और इस वंदे साधारान ट्रेन को इंडियन रेलबे इसी अक्टूबर के लाश्ट में लॉंज करने का दावा भी किया है और इस ट्रेन का काम I.C.A.P. कोच फेक्टरी में काफी तेजी से अभी चल रहा है और इस ट्रेन को बनाने के साथ ही इस टार्टिंग में कौन कौन से रूट पर इस ट्रेन को उतारा जाए इसके बारे में भी रेलबे बोड में चर्चा चल रहा है और ऐसे में वंदे साधारान ट्रेन के लिए यहाँ पर कई रूट का नाम भी सामने आ चुका है और इस वीडियो में इसी सभी रूट के बारे में मैं आप सभी को complete detail में बताऊँगा साथी वंदे साधारन ट्रेन के बारे में अभी तक जितने भी latest जानकारी हमारे पास से बलेवल है वो भी आप सभी के साथ share करने की कोसिस करूँगा तो आप सभी से request है कि वीडियो को बिने skip के देखिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लिजे साथी वीडियो को भी लाइक कर लिजे तो बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की तरफ और सुरू करते हैं आज की इसे डेटेल वीडियो को तो दोस्तों यहां पर हम सबसे पहले जान लेते हैं कि हमारी Indian Railway सबसे पहले किन किन रूटों पर हमारी वंदे साधारां ट्रेन को लौंच करने वाली है तो इसमें सबसे पहला रूट है पटना से दिल्ली वाला और ए ट्रेन पटना से निव दिल्ली के बीच में सब ताके सातों दिन चल सकती है बात कर ले दोस्तो पटना दिल्ली रूट की तो वंदे साधारां ट्रेन के लिए इस रूट के बारे में आप सभी ने सुना होगा दोस्तो बात कर ले डिस्टेंस की तो पटना से दिल्ली का डिस्टेंस है लगबग 1000 किलोमेटर और दोस्तों इस 1000 km की दूरी को तै करने में अभी इस रूट पर चल रही ट्रेनों की बात कर लें तो इस 1000 km की दूरी को तै करने में अभी एवरेज 12 से 15 घंटे का समय आपको दे नहीं होगा यानि कि लगबग 12 घंटे 5 मिनट का समय आपको लगेगा तब आप पटना से दिल्ली पहुच पाएंगे वहीं बात कर ले हमारी वंदे साधारान ट्रेन की कि जब इस रूट पर वंदे साधारान ट्रेन लौंच हो जाएगी तो यह जो दूरी है वह कितने घंटों में पूरा हो पाएगा तो दोस्तों आपको तो पता है कि हमारी जो वंदे साधारान ट्रेन है वह एक 9C ट्रेन होगी और इस ट्रेन में 22 डब्बे लगे होंगे और हमारी वंदे साधारां ट्रेन का भी जो मैक्सिमम ओपरेटिंग स्पीड है ओ 130 kmps ही होने वाला है इसलिए हमारी वंदे साधारां ट्रेन को भी पटना से दिल्ली पहुचने में यानि की 1000 km के डिस्टेंस को कवर करने में करीब 12 घंटे का समय लगने वाला है लेकिन यापर सबसे बड़ी बात यह है कि ए ट्रेन पूरी तरह से नने सी ट्रेन होगी जिस वज़े सी ट्रेन का फेर भी काफी ज़्यादा कम होगा और इसलिए ए ट्रेन पूरी तरह से आम आदमी की ट्रेन होगी और एक आम आदमी की ट्रेन भी पटना से दिल्ली की दूरी मातर 12 घंटे में ही पूरा कर पाएगी दोस्तों पटना दिल्ली रूट पर वैसे तो सालों भर भीण आपको देखने को मिलेगा लेकिन खासकर जो भी फेस्टिबल सीजन है खासकर बिहार का महा पर्व कहे जाने वाला छट पूजा आने के समय दिल्ली पटना रूट पूरी तरह से पैक हो जाता है भीण से और ऐसे में दिल्ली से पटना आने वाली सबी ट्रेनों में टिकट मिला काफी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है फेस्टिबल सीजन में इवन जनरल कोच में इतना ज़्यादा भीण होता है तो खास कर फेस्टिबल सीजन में भीण से बचने में थोड़ी सी राहत मिलने वाली है मैं यहाँ पर यह नहीं कहूँगा कि भीण पूरी तरह से खतम हो जाएगी लेकिन भीण से बचने में थोड़ी सोहोलियत जरूर मिलेगी और दोस्तो आपको तो पता है कि पटना दिल्ली जो रूट है वो इंडिया रेलबे के इंपोर्टेंट रूट्स में से आता है और पटना दिल्ली रूट पर वंदे साधारा ट्रेन चलाने के लिए इंडिया रेलबे पहले ही पलानी कर चुकी है दोस्तो यहाँ पर बढ़ते हैं आगे और बात कर लेते हैं दूसरे रूट के बारे में तो दूसरा रूट भी काफी ज़ड़ इंपोर्टेंट है और यह रूट है हाबळा से नुवदिल्ली वाला कम कम 17 घंटे 15 मिनट से लेके 23 घंटे एब्रेज देने हुँगे तब जाकि आप हाब ला से दिल्ली पहुँच पाएंगे और एबन इस रूट पर काफी प्रीमियम ट्रेने भी चला करती है लेकिन प्रीमियम ट्रेने भी कम से कम 17 गंटे 15 मिनट अब करती है हाबला दिल्ली रूट पर या फिर हम कहें दिल्ली हाबला रूट पर याने कि दिल्ली हाबला रूट पर भी ट्रेबल करने वाले यात्रियों का यहाँ पर कोई भी कमी नहीं है भर भर के ट्रेबलर हैं इस रूट पर इसलिए इंटिया रेल पर हाबला दिल्ली के बीच में व आपको 22 फुली नौन ऐसी कोच देखने को मिलेगा और दोस्तो हाबडा दिल्ली रूट पर भी या त्रियों को थोड़ी सी सहलिये जरूर मिलेगी इस वंदे साधारान ट्रेन के चलने से वैसे तो दोस्तो हाबडा से दिल्ली आने के लिए आपको बहुत सारी प्रीमियम ट्र प्रन्तो जैसी ट्रेने प्रीफर कर पाए कम समय में दिल्ली पहुंचने के लिए वैसे लोगों को एक बहतर ओप्सन वंदे साधारान ट्रेन देने वाली है इस ट्रेन का फेयर तो कम होगा लेकिन जो ट्रेबल टाइम है वो प्रीमियम ट्रेन के बराबर होने वाला है यान मुंबई से निव दिल्ली वाला और मुंबई से निव दिल्ली के बीच में भी आपको वंदे साधारान ट्रेन देखने को मिलेगी वैसे तो दोस्तो आने वाले 2024 में सिलीपर वंदे भारा ट्रेन भी आपको मुंबई दिल्ली रूट पर सबते पहले ही देखने को मिलेगी क कि ये हमारे इंडिया का सबसे important route है और दिल्ली मुंबई रूट पर बहुत सारी ट्रेनों का option देखने को मिलेगा और हमारी sleeper वंदे भारा train के चलने से पहले आपको वंदे साधाराण train दिल्ली मुंबई रूट पर देखने को मिल जाएगा दोस्तो बात कर ले मुंबई दिल्ली रूट की तो मुंबई से निव दिल्ली का डिस्टेंस है लगबग 384 किलोमीटर और इस 384 किलोमीटर के डिस्टेंस को कबर करने में अभी चल रही ट्रेन ने 15 घंटे 32 मिनट से लेके 20 घंटे तक का एवरे ट्रेबल टाइम लेती है वहीं बात कर ले हमारी वंदे साधारां ट्रेन की तो हमारी वंदे साधारां ट्रेन भी आपको दिल्ली से मुंबई या फिर मुंबई से दिल्ली 15-16 घंटे में ही पहुचाने वाली है और दिल्ली से मुंबई के बीच में चलने वाली वंदे साधारां ट्रेन में भी आपको 22 स्कोच वाला रायक देखने को मिलेगा और दोस्तों दिल्ली मुंबई रूट पर अगर आपने ट्रेबल किया है तो ए बाते आपको अच्छी तरह से पाता होगी कि इस रूट पर डेली ट्रेबलर बहुत ही ज्यादा है या फिर कहें कि ये दो बड़ी सहरों को जोडने वाला रूट है और ऐसे हम दोस्तों वंदेश साधारान ट्रेन का ओप्सन जब आपको दिल्ली से मुंबई और मुंबई से दिल्ली आने जाने के लिए देखने को मिलेगा तो इसमें कम किराये के साथ ही हाई टेक सुबदा तो मिलेगा ही साथी जो ट्रेबल टाइम है वो भी प् और हैदराबाद से चलकर नई दिल्ली को आने वाली वंदेश साधारान ट्रेन भी आपको पट्री पर देखने को मिलेगी और इस पर भी लगबग अप्रूबल मिल चुका है रेलवे बोट का क्योंकि दोस्तों हैदराबाद से न्यू दिल्ली वाला जो रूट है इस पर भ दिल्ली का जो टोटल डिस्टेंस है ओ है लगबग 1666 किलो मिटर यानि कि 1666 किलो मिटर और इस 1666 किलो मिटर की दूरे को तैक करने में और हैदराबाद से न्यू दिल्ली पहुँचने में इस रूट पर अभी चल रही ट्रेन ने 21 गंटे 40 मिनट से लेके 26 गंटे तक का एब हैदराबाद पहुचने में लगबग 21 से 22 गंटे का ही समय लेने माली है यानि कि दोस्तो इस रूट पर सबसे फास्टेश ट्रेन जो की 21 गंटे 40 मिनट के समय लेती है हाला कि यह प्रीमियम ट्रेन होने के बावजूद भी 21 गंटे 40 मिनट के समय ले लेती है और वहीं हमारी वन्देश साधाराण ट्रेन जो की पूरी तरस ननेसी होगी और ननेसी ट्रेन होने के बावजूद भी हमारी वन्देश साधाराण ट्रेन हैदराबाद से दिल्ली लगबग 21 से 22 गंटे में ही पहुचने माली है यानि कि इस रूट पर भी आपको कम किराये में प्रीमियम प्रेन वाली फील मिलेगा दोस्तो हैदराबाद और दिल्ली दोनों ही देश के परमुक सहरों में से आते हैं और इने दोनों सहरों के बीच में जब वन्दे साधारा ट्रेन के लौचिंग हो जाएगी तो कहीं न कहीं न दोनों सहरों के जो connectivity है वो पहले से और ज्यादा ही कम होगा लेकिन इसमें सूबिदाय काफी जदा हाइटेक आपको देखने को मिलेगा और हैदराबास से दिल्ली रूट पर आपको बहुत जल्दी ही वंदे साधारां ट्रेन में सफर करने का मौका इंडिये रेलबे देने वाली है तो दोस्तों ए थे वंदे साधारां ट्रे आपको देखने को मिलेगी फिलहाल दोस्तों ए चार रूट का नाम यहाँ पर सामने आया है लेकिन दोस्तों ऐसे हमारे देश में कई रूट का नाम भी आपको आगे देखने को मिलेगा जो की वंदे साधारां ट्रेन के लिए इंडिये रेलबे सर्वे करा रही है और दोस् यहाँ नवेली वंदे साधारां ट्रेन को क्योंकि premium ट्रेनों में travel करने वाले यात्री मोटा पैसा खर्च करते हैं और वहीं दूसरी ओर वंदे साधारां ट्रेन में आपको कम किराया में ज्यादा फैसलिटी और कई वंदे भारा ट्रेन जैसी सूबदा आपको इंडिये र इमानें पर लॉंच करने वाली है और दोस्तों इसको लेकर इंडिया रेलबे दावा ये कर रही है कि जो हमारी वंदे साधारान ट्रेने है वो अभी तक की नोन एसी ट्रेनों का पूरी तरह से तस्वीर बदल देगी और एक नया पहचान इंडिया रेलबे को नोन एसी ट्रे जो देखने वाली बात ही हुगी कि अक्टूबर के महिने में हमारी पहली वंदे साधारान ट्रेन की लॉंचिंग हो पाती है या फिर नहीं फिलाल दोस्तों ए वंदे साधारान ट्रेनों को देश के और कौन-कौन से रूट पर इंडिया रेलबे को लॉंच करना चाहिए य और अगर आपने यहां तक इस वीडियो को देख लिया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मैं कि मैं मिलता हूँ आप सभी से अगले वीडियो में तब तक लिए जय हिन जय भारत